वेलकम टू माई चैनल तो आपने अगर पहला वीडियो देखा है तो आप इस वीडियो को रिलेट कर पाएंगे अगर नहीं रिलेट कर पाते हैं तो आप एंजॉई कीजिए इस वीडियो को ये पान प्लैंट है जो मैंने लगाया था नीचे तो ये उपर तक कैसे आया है कोक च्छत पे उगा है इस कोकुनेट्री को हमने नहीं काटा है तो ये नीचे से उपर तक च्छत के अंदर से ही आता है मैं दिखाऊंगे आपको अप्छेक देखते रहे है तो ये बहुत ही वाइबरेंट कलर आ रहा है तो उपर जो लगा हुआ है पान प्रेंट दा कलर थोड़ हुआ जाता है तो ये देखने में बहुत दी सुन्दर खुब्सूरत लगता है तो ये आप देख सकते हैं इसमें नीचे कैसे गया है ये फान प्रेंट कुछ से ग्रोव करते हुआ उपर तक आ गया है तो मैं नीचे भी दिखाने वाले हम वीडियो को देखते रहे है तो य ये नीचे से मैं दिखा रही हुए देखी नीचे के ग्रोव हुआ है और ये खुद से ही उपर तक चला गया हमने कुछ किया नहीं है आप भी आपने के घर में लगा सकते हैं पान प्रेंट आपको आराम से मार्केट में मिल जाएगा फिर कैसे लगाना है वो मैं उस लास्ट आम जो प्लेंट लगाया था वो कैसे ग्रोव हुआ है वो में दिखाने वाली हूँ तो अब वीडियो कंटिन्यू कीजिए तो ये पत्ता मैं निकाल दे रही हूँ तो आप वीडियो को एंजोई कीजिए कैसे ग्रो हुआ है मैं पुरा दिखा रही हूँ आपको आप दे लिजिए और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीस मुझे सपोर्ट कीजिए और मोटिवेट कीजिए ताकि मैं और वीडियो मना सकूं और उसकी लिए आपको सब्सक्राइब बटन में क्लिक करना है बिल्कुल चार्जबल नहीं है बस आपको वीडियो जब मैं यूँ अपलोड करूंगे आपको पता चलेगा अगर आप वो सब्सक्राइब बटन में क्लिक कर देंगे तो अगर आपको पसंद आया वीडियो जरूर लाइक और नॉमेंट करके मुझे बताईए कैसा लगा आपको और और किस पेर पर आप वीडियो देखना चाहते हैं मेरे खर में बहुत प्लांटेशन किया है वेजीटेबल्स का वो भी मैं दिखाने वाली हूँ अब सब्सक्राइब बटन क्लिक कर देंगे तो आपको अप्डेट साते रहेंगे तो यह मैंने पहला वीडियो में लगाया था वही ग्रो हुआ है आप देख सकते हैं आप अगर नहीं देखा है वो वीडियो को चेक कर लीजिए तब आप रिलेट कर पाएंगे अब बहुत ही क्यूट लगता है मुझे यह प्लैन खाने में भी अच्छा लगता है कभी-कभी तो यह पहला वीडियो में मैंने दिखा चुकी हूँ आप जेक कर लीजिए वोप आपको यह वीडियो पसंद आए फिर में लेंगे नेक्स वीडियो में बाई